हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। Science की आज की क्लास में हम मानव कंकाल, मानव दंत और पेशियों का अध्ययन करेंगे। ठीक है, ये आपका वही चैप्टर है, मानव मनुष्य के जो अंग हैं वहीं से। पहले वाली क्लास में हमने हृदय और फेफड़े पढ़ लिए थे, सिर और मस्तिष्क के बारे में देख लिया था। यहाँ से आपका एक क्वेश्चन आना ही आना है जो सीधे आपका दो नंबर में पूछा जाएगा या फिर कभी कभार अति लघु भी पूछा जा सकता है। ठीक है, तो आपका दो से तीन नंबर का क्वेश्चन तो यहाँ से फिक्स है, या तो आपसे चित्र बनवाए जाएंगे या फिर आपसे किसी भी अंग के बारे में कुछ चीज़ें पूछी जा सकती हैं, उनका कार्य पूछ सकता है या फिर थोड़ी बहुत उनके बारे में जानकारी। ठीक है, तो मानव कंकाल से स्टार्ट करते हैं। कंकाल क्या है? कंकाल का नाम आते ही आप समझ गए होंगे कि हमारे शरीर में अंदर क्या है, हड्डियां हैं, और इन हड्डियों का ही ढांचा क्या कहलाता है, कंकाल। ठीक है, तो वही है मानव का कं-, मानव कंकाल अस्थियों व उपास्थियों का बना एक ढांचा है। संपूर्ण ढांचे को कंकाल तंत्र कहते हैं। पूरा सिर से लेके पैर तक जो ढांचा है हड्डियों का, वही क्या कहलाता है, कंकाल तंत्र कहलाता है। ठीक है, ढांचा है क्या, इस ढांचे के ऊपर ही तो मांस लगा हुआ है और उस मांस को लगने के बाद हमारा पूरा शरीर बन जाता है। ठीक है, अब अगर मांस को देखो तो मांस क्या है, किसी न किसी एक ढांचे पे ही तो लग के क्या एक आकार प्रदान करेगा, ऐसे तो बन नहीं सकता ना। तो वो जो हड्डियों का ढांचा है वही क्या है, कंकाल कहलाता है। अब हम बात करें हड्डियों की कि कुल हड्डियाँ होती कितनी, तो मैंने ये क्वेश्चन आपसे लास्ट क्लास में पूछा था, मोस्टली सभी बच्चों ने सही उत्तर दिया है इसका कि मानव मतलब मानव के शरीर में कुल दो सौ छह हड्डियाँ होती हैं। अगर नवना नवजात शिशु की बात करते हैं तो नवजात शिशु में तीन सौ हड्डियाँ होती हैं। ठीक है, बाद में क्या होता है, कुछ हड्डियाँ जुड़ जाती हैं, इसलिए जो तीन सौ हड्डियाँ हैं उनसे आपकी दो सौ छह हड्डियाँ रह जाती हैं। ठीक है, अगर हम खोपड़ी की बात करें तो ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है और मैंने आपको लास्ट क्लास में ये बताया भी था कि मनुष्य की जो खोपड़ी होती है उसमें आपकी बाईस हड्डियाँ होती हैं। ठीक है, जिनमें से आपकी आठ हड्डियाँ कपाल में होती हैं और चौदह हड्डियाँ आनन में होती हैं। आनन आपका ये जो आँख वाला हिस्सा है जिसमें आँख होगी आपकी, नाक, कान ये सब होंगे, वो आपका आनन वाला हिस्सा होता है। इसमें आपकी चौदह हड्डियाँ होती है। बुक में आपको यहाँ पर उनतीस भी लिखा हुआ है, तो ये याद रखिएगा जब आपकी खोपड़ी धड़ से जुड़ती है तो कुछ हड्डियाँ ऐसी होंगी ना जो खोपड़ी को धड़ से जोड़ रही होंगी, तो उन हड्डियों को मिलाकर हड्डियाँ हो जाती हैं उनतीस। वैसे प्रॉपर आपकी अगर खोपड़ी में या मस्तिष्क में हड्डियाँ पूछी जाए तो वो आपकी कितनी है, बाईस हड्डियाँ होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, यहाँ से पूछा भी गया है कि शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है और सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है। तो शरीर की जो सबसे बड़ी हड्डी होती है वो आपकी जांघ की हड्डी होती है, जांघ की अस्थि बोल सकते हो, जंघा में ये पाई जाती है। और सबसे छोटी हड्डी आपकी कान में पाई जाती है। ठीक है, जो जो जांघ की हड्डी होती है उसका नाम होता है फीमर। ये क्वेश्चन आपका आया था कि जांघ की अस्थि को क्या बोलते हैं, तो वो बोलते हैं हम फीमर, और ये सबसे बड़ी हड्डी है पूरे शरीर की। और अगर हम सबसे छोटी हड्डी की बात करें तो ये कान की हड्डी और इसको बोला जाता है स्टेपीज। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना बहुत अच्छे से, ये एक नंबर में आपसे पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट आते हैं हम कंकाल तंत्र के कार्य क्या होता है। तो सबसे पहला ही मैंने आपको कार्य ऊपर ही बता दिया था कि कंकाल तंत्र करेगा क्या, हमारे शरीर को एक आकार प्रदान करेगा, एक ढांचे का निर्माण करेगा, जिससे क्या हमारा शरीर एक सीधे उसमें बना रहे, ठीक है। तो वही है आपका पहला क्या है, शरीर को आकार प्रदान करना, शरीर के कोमल अंगों को सुरक्षा प्रदान करना। शरीर के अंदर क्या है, हृदय है, फेफड़े हैं, ठीक है, हमारी आंतें हैं, तो ये सब क्या है, ये कोमल अंग है ना, इनकी सुरक्षा कौन करेगा, कंकाल तंत्र करेगा, ठीक है। इन्हीं के अंदर हमारे जो कोमल अंग है वो सुरक्षित रहते हैं। नेक्स्ट क्या है, मांसपेशियों को क्रियाशील बनाना, ठीक है। मांसपेशियां क्या है, ऐसे ही तो काम नहीं करेंगी ना, हड्डियों पर लगी हुई हैं और हड्डी और मांसपेशियों के संबंध से ही हमारे क्या है, अंग क्रियाशील रहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि शरीर के ढांचे का निर्माण करना, ठीक है। तो ये कंकाल तंत्र के कार्य होते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन पर, ये भी आपका सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नोट पॉइंट आप मान सकते हो, यहाँ से पूछा जा सकता है वन लाइनर में आपसे कि हमारे शरीर में जो पसलियाँ होती हैं इनकी संख्या कितनी होती है। तो पसलियों की संख्या होती है आपकी चौबीस। अगर हम जोड़े में पूछे तो ये बारह जोड़ी पाई जाती हैं, ठीक है, बारह जोड़ी। और अगर हम इनका मल्टीप्लाई करेंगे, एक जोड़ी में होते क्या, एक जोड़ी में दो पेयर आते हैं ना, मतलब ऐसे अगर हम पेयर पूछे तो एक जोड़े में दो चीज़ें आएंगी, ठीक है, उनकी संख्या दो होगी, जोड़ा एक बनेगा। तो ऐसे ही बारह जोड़ी हैं, अगर हम इनसे यहाँ से संख्या निकालें तो बारह दूनी चौबीस, तो संख्या चौबीस निकल के आएगी। यानी कि मनुष्य के शरीर में चौबीस पसलियाँ पाई जाती हैं और बारह जोड़ी में होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ कंकाल तंत्र आपका दिख रहा होगा, पूरा का पूरा आपका सिर से लेके खोपड़ी से लेके, ये देखिए आपको बीच में ये जो दिख रही है ये आपकी क्या है, पसलियाँ होती हैं। ये आपका पूरा ऊपर का हिस्सा है, खोपड़ी वगैरह, ठीक है। ये आपकी क्या है, जो बाहें होती हैं उनका जो है पूरा, ठीक है। नीचे आपकी क्या है, सबसे बड़ी हड्डी जो आपको दिखेगी जांघ की हड्डी ये, ठीक है। तो इस तरीके से आपका कंकाल तंत्र पूरा होता है, ठीक है। इसका डायग्राम बनाने को नहीं आएगा, इतने टफ नहीं पूछते हैं वो, ठीक है। बस आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से ये पूरा दिखेगा। नेक्स्ट आते हैं हम पेशियों या पेशीय गति पर, ठीक है। तो पेशियां मैंने आपको वैसे पहले करवा दी थी, शॉर्ट में बताई थी पेशियां होती क्या हैं। कंकाल तंत्र पर जो मांस का आवरण चढ़ा होता है उसको ही हम पेशीय संस्थान बोलते हैं, मतलब कि उसी में हमारी पेशियां होती हैं, ठीक है। जो पूरा मांस होता है ना उसके अंदर ही हमारी पेशियां होती हैं, ठीक है। शरीर की सभी प्रकार की गति अस्थियों व पेशियों के संबंध से उत्पन्न होती है। अगर हमारा हाथ चल रहा है तो उसमें क्या हमारी मांसपेशियाँ भी काम कर रही हैं और हमारी अस्थियाँ भी काम कर रही हैं, ठीक है। तो दोनों के कॉम्बिनेशन से ही हम क्रिया कर पाएंगे, ठीक है। पेशियों में दो प्रकार की गति होती है, एक होता है संकुचन और दूसरा होता है शिथिलन, ठीक है। संकुचन के आधार पर पेशियां आपकी दो प्रकार की होती हैं, ऐच्छिक और अनैच्छिक। यहाँ से आपका क्वेश्चन एक आया ही है एग्जाम में। ऐच्छिक और अनैच्छिक बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम से भी क्लियर हो रही है। ऐच्छिक में क्या है कि इच्छा अनुसार काम कर पाओगे आप, अनैच्छिक में क्या है कि बिना इच्छा के, मतलब आपकी इच्छा हो या ना हो फिर भी वो पेशियां गति करती ही रहेंगी और कभी नहीं थकेंगी वो। जैसे देखिए ऐच्छिक पेशियां क्या होती हैं, ऐच्छिक पेशियां वे पेशियां हैं जिनके संकुचन व शिथिलन पर हमारा नियंत्रण होता है, अर्थात जिन पेशियों को हम अपनी इच्छा अनुसार गति करा सकते हैं। जैसे हमारा हाथ हो गया, पैर हो गया हमारा, अपनी इच्छा अनुसार हम गति करेंगे ना।
और एक समय आने पर क्या होगा, इनमें थकान भी आ जाती है, ठीक है, थक जाती हैं। जैसे मान लो चल रहे हैं तो थोड़ी देर बाद आपको थकान का अनुभव होगा ना, तो इन पेशियों में ये होता है कि इनको हम अपनी इच्छा अनुसार गति करा सकते हैं और ये समय आने पर थक भी जाती हैं, ठीक है। लेकिन आपकी जो अनैच्छिक पेशियाँ ये इसके अपोजिट हैं। अनैच्छिक पेशियाँ वे पेशियाँ हैं जिनको हम अपनी इच्छा अनुसार गति नहीं करा सकते हैं, ये अपने आप ही चल रही हैं अंदर। जैसे आपका क्या अंदर जो हृदय में होंगी, ठीक है, अंदर गर्भाशय में जो होंगी, पित्ताशय में होंगी, ठीक है, मूत्राशय में पाई जाने वाली पेशियाँ, ये क्या है, अपने आप ही चल रही है और ये कभी थकेंगी नहीं, ठीक है। ये ऐसा नहीं है कि ये थकने वाली हों पेशियाँ, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये जो आपकी पेशियाँ होती हैं वो आपकी इच्छा अनुसार काम नहीं करेंगी, ठीक है। नेक्स्ट आपका सबसे इम्पॉर्टेंट है दांत, क्योंकि आपको पाचन तंत्र पढ़ना है इस सेमेस्टर में। पाचन तंत्र और आपका परिसंचरण तंत्र बहुत अच्छे से दिया गया है, तो मैं आपको पाचन तंत्र, परिसंचरण तंत्र और उत्सर्जन तंत्र तीनों एक ही क्लास में समझा दूंगी, ठीक है। दांत को मैं इसमें इसलिए समझा रही हूँ कि दांत आप समझ लेंगे तो उसके बाद आपको आसानी से रहेगा कि दांत कितने प्रकार के, क्वेश्चन सीधे सीधे यहाँ से आए हुए हैं, ठीक है, और ऐसा इसमें कुछ ज़्यादा है भी नहीं समझने को। तो देखिए दांत हैं क्या, दांत एक चक्की की तरह भोजन पीसने का कार्य करते हैं। मान लो कोई भी कोई भी चीज़ हम खा रहे हैं तो पूरा का पूरा सीधे एकदम जाके तो वो उसमें पाचन होगा नहीं। भोजन है क्या, पूरा जो भी आपने खाया है वो धीरे धीरे आपका छोटे छोटे टुकड़ों में अंदर जाता हुआ फिर वो उसमें पाचन होता है, ठीक है। तो पहले दांतों के माध्यम से क्या होता है, कोई भी बड़ा टुकड़ा है, कोई भी बड़ा कुछ वो है तो उसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। फिर अंदर क्या है, अंदर जो हमारे दांत दिए होते हैं उनसे हम उनको चबाते हैं, पीस लेते हैं, ठीक है। उसके बाद वो अंदर जाता है। तो इस तरीके से पाचन की क्रिया आगे स्टार्ट होती है। तो दांत है क्या, एक चक्की की तरह भोजन पीसने का कार्य करते हैं, जिससे भोजन पचाने की जो आगे की क्रियाएं होती हैं वो सरल हो जाती हैं, ठीक है। मनुष्य के जीवन में दांत दो बार निकलते हैं, सभी जानते हैं। एक दूध के दांत होते हैं जो अस्थायी दांत होते हैं, समय आने पर वो सारे टूट जाते हैं और फिर नए दांत वहाँ पर निकल आते हैं, ठीक है। तो दूध के दांत क्या हैं, अस्थायी दांत होते हैं, इनको मिल्क टीथ बोलते हैं। इनकी संख्या होती है बीस, ठीक है। बचपन में निकलते हैं, सभी के निकले हुए हैं, सब जानते हैं। फिर आते हैं स्थायी दांत, ये परमानेंट टीथ होते हैं, इनकी संख्या कितनी होती है, बत्तीस होती है, ठीक है। देखो दूध के दांत क्या है, ये आपके सात से आठ माह में लगभग निकल आते हैं और दो से तीन वर्ष तक निकलते हैं, ठीक है। सात से आठ वर्ष की आयु में ये दांत गिरने लगते हैं और उसके बाद प्रौढ़ावस्था तक आपके स्थायी दांत आने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। कुछ दांत ऐसे जैसे अक्कल दाढ़ वगैरह, तो इन्हें टाइम लगता है आने में, ठीक है। तो ये आपके प्रौढ़ावस्था तक सारे कंप्लीट हो जाएंगे, पूरे बत्तीस दांत, ठीक है। अब दांतों के प्रकार की बात करें तो यहाँ से क्वेश्चन आपका आया हुआ है, दांत आपके चार प्रकार के होते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप आगे टेट वगैरह देंगे और टेट कोई जूनियर का देना चाहता है, वहाँ पे साइंस अच्छी खासी आती है, तो वहाँ पर आपका ये क्वेश्चन बन सकता है। पूछा भी गया एक आध बार कि दांतों की संख्या, तो आपके जो कृंतक हैं, रदनक हैं, ठीक है, मोलर, प्रीमो, प्रीमोलर, ये जब जितने भी आपके हैं, यहाँ से आपके पूछे गए हैं कि इनकी संख्या कितनी होती है, ऊपर के जबड़े में कितनी होती है, नीचे के जबड़े में कितनी होती है, टोटल कितनी होती है, इस तरीके से वो घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछते हैं। तो देख लीजिए आपके कृंतक इंसिजर, ये इनकी संख्या होती है चार चार। चार चार, ये इसका मतलब ये है कि ऊपर के जबड़े में चार होंगे और नीचे के जबड़े में भी चार होंगे, ठीक है। टोटल इनकी संख्या कितनी हो जाएगी अगर हम पूरे बत्तीस में अगर इनको देखें तो पूरे बत्तीस में ये टोटल होंगे आठ। पूरे मुंह में इनकी संख्या होगी आठ, और अगर ऊपरी जबड़े की बात करें तो चार और निचले जबड़े की बात करें तो उसमें भी चार इनकी संख्या होती है। और ये इनका काम क्या होता है, ये भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम रदनक पर, इनको बोलते हैं कैनाइन, ठीक है। इनको भेदक दंत भी बोलते हैं। इनकी संख्या होती है आपकी दो दो, ये नुकीले होते हैं। आप अगर अपना देखें दांत तो उसमें दो नुकीले दांत आपको दिख रहे होंगे, मतलब कुछ इस तरीके से अगर आप देखें तो यहाँ पर तो आपके हो जाएंगे कृंतक वाले, ठीक है। इसके बाद आपको एक नुकीले, एक नुकीला इधर दिख रहा होगा, एक नुकीला इधर दिख रहा होगा, मतलब ऊपर के जबड़े में भी दो होंगे, नीचे के जबड़े में भी दो होंगे। तो टोटल इनकी संख्या होती है चार, और अगर जबड़ों में देखें तो इनकी संख्या दो दो होती है, ठीक है। नुकीले दांत होते हैं और इनका काम क्या होता है, भोजन को फाड़ना, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं अग्रचवर्णक दांत, इनको बोलते हैं प्रीमोलर, ठीक है। इनकी संख्या आपकी चार चार होती है, जैसे कि आपकी आ, उसकी संख्या थी कृंतक की चार चार, वैसे ही आपकी अग्रचवर्णक यानी कि प्रीमोलर की भी चार चार संख्या होती है। और इनका कार्य क्या होता है, भोजन को कुचलना, ठीक है। फिर आते हैं हम आपके चवर्णक पर, इनको दाढ़ बोलते हैं, इनको मोलर बोला जाता है English में, ठीक है। इनकी संख्या आपकी छः छः होती है और इनका मुख्य कार्य होता है भोजन को चबाना। इस तरीके से आपके आते हैं सीधे सीधे आपसे इनको अगर English में याद कर लें आप तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आपका जूनियर का जब पेपर होता है ना तो वहाँ पर वो हिंदी में ना लिख के चवर्णक वगैरह ना लिख के कभी कभार English में ही लिख देते हैं मोलर वगैरह, तो वहाँ पे आपको दिक्कत हो सकती है। और चाहें तो आप दोनों याद कर लें तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। यहाँ पर संख्या देख लीजिए, तो यहाँ पर आई सी पी एम मैंने करके लिख दिया है, ठीक है। इंसिजर, कैनाइन, पी से प्रीमोलर और एम से मोलर, ठीक है। ऊपरी जबड़े में देखिए चार, ऐसे याद करिए इनको, पहले याद करिएगा संख्या बयालीस छियालीस, ठीक है। ऊपरी जबड़े में बयालीस छियालीस, ऐसे निचले जबड़े में बयालीस छियालीस, ठीक है। क्रम से ये संख्याएं हैं, ठीक है। और टोटल अगर इनका करेंगे तो ये हो जाएगा आपका आठ, ये हो जाएंगे चार, ये हो जाएंगे आठ और ये हो जाएंगे बारह, और इन सबको जोड़ने के बाद आपके बत्तीस दांत निकल के आ जाते हैं, ठीक है। अगर ऊपरी जबड़े के आप ऐड करें तो चार चार आठ दो दस छः सोलह, और निचले जबड़े में भी सोलह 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 बत्तीस हो जाएंगे, ठीक है। अब इनका डायग्राम देख लेते हैं एक बार। ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको जबड़ा दिखाई दे रहा होगा। ये जो आपके दांत हैं, ये जो चार आपके दांत हैं, इस तरीके से देखिए, ये जो चार दिख रहे हैं ना, वन टू थ्री फोर, ये आपके क्या है, इंसिजर है, यानी कि आपके कृंतक, ठीक है। नुकीले आपको दांत दिख रहे होंगे, ठीक है। नुकीले कौन से, ये वाला एक दांत ये रहा और आपका एक दांत का रहा ये रहा, ठीक है, कैनाइन है ये आपके, यानी कि इनको बोलते हैं रदनक, यानी कि भेदक, ठीक है, फाड़ने वाले नुकीले होते हैं। सेम आपके नीचे भी दिखेंगे, अगर आप काउंट करेंगे तो एक और एक दो, वही मैंने लिखाया था, आपके ऊपरी जबड़े में दो होंगे और निचले जबड़े में भी दो होंगे। निचले जबड़े में कौन से ज़्यादा आते हैं, ये वाला है कैनाइन और आपका ये वाला कैनाइन है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम प्रीमोलर पर, तो प्रीमोलर आपके ये रहे, ये दोनों दांत, ठीक है, ये आपके प्रीमोलर होते हैं, दो इधर रहे और दो ये रहे, यानी कि टोटल कितने हो गए निचले जबड़े में, चार प्रीमोलर यहाँ मिल गए और ऊपर भी चार आपको मिलेंगे प्रीमोलर, दो ये रहे और दो ये रहे, ठीक है, तो चार ऊपर भी मिलेंगे, चार चार टोटल ये दांत आठ हो जाएंगे, ठीक है। अगर हम मोलर की बात करें तो मोलर आपके कौन से हैं, पीछे वाले जो आपको तीन दांत दिख रहे होंगे, ये तीन इधर रहे और ये तीन इधर रहे, यानी कि टोटल निचले जबड़े में कितने हो जाएंगे, छः हो जाएंगे मोलर। ऐसे ही आपके ऊपर ऊपरी जबड़े में भी कितने मिल जाएंगे, छः मिल जाएंगे। कुछ इस तरीके से दांत होते हैं आपके, ठीक है। तो इनको अच्छे से, इनकी संख्या को बस अच्छे से याद कर लेना, ऑब्जेक्टिव में आपसे संख्या पूछी जा सकती है। और आपके DL.Ed के एग्जाम में सीधे सीधे आपका दांत का क्वेश्चन आया था कि दांत कितने प्रकार के होते हैं और उनके कार्यों का उल्लेख करो, दो नंबर में ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है, ठीक है। तो इसको अच्छे से तैयार कर लेना, यहाँ से आपका एक क्वेश्चन आता ही आता है एग्जाम में। मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.